Hello guys, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और अपने घर पे अच्छे से रह रहे होंगे। सो, आज का टॉपिक काफ़ी डिफरेंट है। एज इन आज हम लोग दिल्ली की मार्केट एक्सप्लोर करने के लिए गए थे एंड हमने अर्ली मॉर्निंग कैब करी थी और Sarojini जाने के लिए हमें पिंक लाइन चूज़ करनी होती है और आप वहाँ पे मेट्रो से भी जा सकते हो और ऑटो से भी जा सकते हो, but I will prefer metro. And वहाँ पे एंट्री करते ही काफ़ी ज़्यादा भीड़ दिख गई थी और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रीट्स पे वेंडर्स काफ़ी अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट आइटम बेच रहे थे। बट I thought कि पहले मैं अंदर का एक्सप्लोर करती हूँ, then मैं बाहर आके शॉपिंग करूँगी। सो एंट्री करते ही हमें काफ़ी ज़्यादा क्लचर वगैरह दिखे, मेकअप का कलेक्शन दिखा एंड then काफ़ी क्यूट क्यूट क्लचर थे, सब कुछ था यहाँ पे और starting from ten rupees only. And then उसके बाद मैं उसी रो में आगे बढ़ते हुए वहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छे अच्छे कड़े से दिखे। मतलब अगर आप मैरिड हो तो आप यहाँ पे कड़े काफ़ी अच्छे अच्छे देख सकते हो, starting from hundred rupees only. इनके सभी कड़ों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी क्योंकि मैंने खुद यहाँ से बाय करी थी अपनी मम्मी के लिए एंड उनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी निकली और सबका सब कलेक्शन सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में था। एंड यहाँ पे गारंटी वाले कड़े भी थे, मतलब काफ़ी लोग डालते हैं ऐसे कड़े, तो वो स्टार्टिंग थे टू फिफ्टी से एंड उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। और I think अगर आपके ये टू फिफ्टी वाले एक साल भी चल जाते हैं, वर्थ it है। इसके पास काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन था, बट आपको काफ़ी अच्छे से चूज़ करना होगा कि आपको आखिर कौन से कड़े चाहिए सूट के साथ मैचिंग के लिए। पर अगर आपके दिमाग में है तो आप यहाँ से बिल्कुल अच्छे से सेलेक्ट कर सकते हो। एंड मैंने यहाँ से ऑलरेडी बाय कर लिया से, तो मैंने यहाँ से कुछ बाय नहीं किया एज सच, बट मेरी फ्रेंड यहाँ पे देख रही थी क्योंकि उसे चाहिए थे गारंटी वाले कड़े, सो वो देख रही थी यहाँ पे कलेक्शन। Then उसी रूम में हम आगे बढ़ते हुए हमें काफ़ी अच्छी अच्छी इयररिंग्स दिखे, मतलब बीच टाइप के इयररिंग्स। यहाँ पे पूरा कलेक्शन, कोई भी इयररिंग्स फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट था, मतलब फिफ्टी रुपीज़ में आप इतने अच्छे अच्छे इयररिंग्स ले रहे हो। एंड आप लोगों को मैंने बता ही रखा है कि मैं रिसेंटली गोवा जा रही हूँ एंड मैंने वहाँ के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे इयररिंग्स लिए। एंड मतलब आ, मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में क्या क्या इयररिंग्स मैंने बाय किए और क्या क्या कलेक्शन लिया। बट ये कलेक्शन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैंने काफ़ी ज़्यादा बाय भी किया यहाँ से। एंड then हम उसी रूम हम आगे बढ़ने लगे थे, बट फिर हमें दोबारा से याद आया कि हम और इयररिंग्स बाय कर सकते हैं, मे बी हमें नेक्स्ट टाइम मौका मिले ना मिले ऐसे इयररिंग्स का, तो हमने कुछ और भी शॉप कर लिया दोबारा से आके यहाँ पे। एंड इस आंटी का काफ़ी ज़्यादा थोड़ा रूड नेचर था, बट ठीक है, हमें अपना सामान लेना था एंड then हमने अपना सामान लिया और पैसे दिए और हम आगे चले गए। वो आंटी हमें एक्सप्लोर नहीं करने दे रही थी, एक्चुअली वो हम वीडियो बनाने के लिए मना करते होते हैं, I don't know why.
बट कलेक्शन बहुत अच्छा है तो आप यहाँ से बाय कर सकते हो। और ये इयररिंग्स भी उन्हीं की साइड में लगे हुए थे, ये सारे थर्टी थर्टी रुपीज़ ईच था, अच्छा था वो भी। देन हमने बैग का कलेक्शन देखा जो कि हमारे यहाँ पे फाइव हंड्रेड से स्टार्ट होता है, बट यहाँ पे थ्री हंड्रेड से स्टार्टिंग थी और मज़ा ही आ गया देख के। देन यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ के काफ़ी सारे टॉप लगे हुए थे एंड क्रॉप टॉप थे सभी के सभी, स्पैगटीज़ थी, काफ़ी अच्छा कलेक्शन लगा हुआ था। मतलब हंड्रेड रुपीज़ में आप टॉप बाय कर सकते हो यहाँ से। एंड हर एक टाइप का हर एक कलर का था, बट मेक श्योर कि आप यहाँ से चेक कर लो कि आ, कुछ फटा हुआ नहीं है या कुछ दाग नहीं है, क्योंकि ऐसी चीज़ों में होता है कभी-कभी। एंड मेक श्योर आप डबल श्योर हो जाओ यहाँ से ही। एंड यहाँ पे कलेक्शन अच्छा था, मतलब मैंने टॉप बाय नहीं किया क्योंकि मैं हर बार यहाँ से बाय करके जाती हूँ, बट इस बार मेरे पास काफ़ी सारे ऐसे टॉप पड़े थे, बट कोई बात नहीं, आप लोगों के लिए कलेक्शन दिखाना था मुझे। एंड फिर आगे बढ़ते बढ़ते मुझे हॉल्टर नेक में भी दिखे, मतलब यहाँ पे पहले नॉर्मल क्रॉप थे टॉप थे, देन हॉल्टर नेक में थे। आफ्टर that यहाँ पे अस्सी अस्सी रुपीज़ के दिए हुए थे कुछ टॉप्स, मतलब मुझे उतने खास पसंद नहीं आए, बट कभी लकीली ऐसा होता है कि हमें बहुत अच्छा टॉप मिल जाता है एटी रुपीज़ में, बट मुझे एज सच यहाँ पे इस बार नहीं दिखा, <laughs> मे बी मैंने ढंग से चेक नहीं किया। और यहाँ पे शॉप्स का शॉप्स के अंदर का जो कलेक्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। एंड ये ट्राउज़र्स वगैरह सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहे थे। शॉर्ट कुर्तीज़ आजकल काफ़ी ट्रेंड में चल रही हैं, तो वो भी आपको one fifty to three hundred rupees में आराम से मिल जाएंगी। एंड मेक श्योर कि आप शॉप्स का कलेक्शन अंदर से ज़रूर चेक करो, क्योंकि शॉप्स के अंदर का जो कलेक्शन होता है वो भी काफ़ी अच्छा होता है, मतलब बिल्कुल ट्रेंडी होता है। मैं कुछ शॉप्स में भी गई थी जहाँ का मैंने अंदर का कलेक्शन भी दिखाया है। एंड वहाँ पे मतलब स्टार्टिंग हो जाती है टू हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड तक जाता है, बट कलेक्शन टॉप नॉच होता है और काफ़ी क्यूट सा होता है। यहाँ पे जीन्स आपको एक एवरेज उसमें टू हंड्रेड में स्टार्टिंग हो जाएगी and it can goes up to five hundred. And यहाँ पे छोटे छोटे इयरिंग्स के जो स्टॉल है ना, उनमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे इयरिंग्स हैं, मतलब वाटर ड्रॉपलेट वाले आजकल काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, वो सिर्फ थर्टी रुपीज़ में स्टार्ट थे। ये काफ़ी सारे कड़े भी इतने सुंदर सुंदर थे ना, मतलब देख के ही अच्छा लग रहा था उन्हें, इतना कलरफुल से थे वो लोग। देन हमने वाइट कलर के काफ़ी अच्छे मतलब शर्टें ये सब पड़ा था। ये मैंने शॉप के अंदर का कलेक्शन दिखाया है। एंड इनमें से मैंने कुछ टॉप भी बाय किए हैं जो कि मैं दिखाऊंगी ज़रूर। ये सब स्टार्टिंग था टू फिफ्टी टू फोर हंड्रेड तक जा रहा था। आपको एथनिक वेयर भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, अगर आपको शादी के लिए किसी की चाहिए तो आप यहाँ से बाय कर सकते हो। एंड ये कोरियन टाइप के क्लचर्स, इतने क्यूट क्लचर्स थे। एंड बैग भी काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे, बट मैंने कभी बैग यहाँ का ट्राई नहीं किया तो I am not sure कि वो कैसा होगा। बाकी आपको एथनिक से लेके शर्ट से लेके बॉयज़ का कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा है एंड गर्ल्स का तो है ही है, क्योंकि Sarojini फेमस ही गर्ल्स के लिए है। देन मुझे ये काफ़ी अच्छा क्रॉप टॉप और शर्ट वाला पसंद आया था, बट आई थॉट कि मेरे पास ऑलरेडी एक ऐसा है, तो बट मैंने बाय कर लिया था। I will show you this also. इनकी क्वालिटी लाइक ऐसा होता है कि आप फाइव टू सिक्स टाइम्स डाल लोगे तो चल जाएगा आराम से। <laughs> मेरे लिए तो काफ़ी है इतना ही। तो नेक्स्ट मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी ड्रेसेस देखी एक शॉप पे, इनमें से कुछ ड्रेसेस मैंने बाय भी किए। I will definitely show. And then आगे बढ़ते बढ़ते काफ़ी अच्छी अच्छी हैट्स भी थी यहाँ पे, और मतलब आप नाम लो और आपको वो चीज़ हाजिर हो जाएगी यहाँ पे। मतलब Sarojini में सब कुछ है, सब कुछ। Then बाकी गर्मी बहुत थी तो आप मेक श्योर कि थोड़ा ठंडे मौसम में जाओ। एंड पर्स का कलेक्शन भी अच्छा है यहाँ पे। फिर से मुझे एटी एटी रुपीज़ की मिली। काफ़ी अच्छे अच्छे टॉप थे यहाँ पे भी, बट uh, मुझे एज सच वो दिखा नहीं कि हाँ ये मेरे को चाहिए, <laughs> तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इतना एक्सप्लोर नहीं किया। बट let me know अगर आपको थोड़ा और डिटेल्ड वीडियो चाहिए Sarojini का तो मैं ज़रूर लेकर आऊँगी उसके लिए भी। यहाँ पे मैंने नाइट सूट देखे टू हंड्रेड रुपीज़ ओनली, मतलब मैंने यहाँ से इतने ज़्यादा ये नाइट सूट बाय किए हैं लिटरली। Then after that यहाँ पे बेल्ट का कलेक्शन था जो कि स्टार्ट था वन फिफ्टी से, हील्स का कलेक्शन था टू हंड्रेड से स्टार्ट था। एंड मतलब uh, मेरे एवरेज में अगर मैं देखूँ तो मैं Sarojini में फाइव थाउजेंड रुपीज़ में काफ़ी कुछ बाय कर सकती हूँ, काफ़ी कुछ। तो इतना cheap है ये मार्केट, लड़कियों के लिए तो काफ़ी कुछ सही है यहाँ पे। Then मैंने यहाँ पे पिन इंटरेस्टी टाइप के ग्लासेस देखे, ग्लासवेयर देखे जो कि सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट था। Then मैंने एक और वीडियो के लिए एक और चीज़ बाय करी जो कि आपको जल्द ही पता लग जाएगी आने वाले videos में। एंड यहाँ पे मैंने वो सब सामान बाय किया, बट मैं प्रेफर करूँगी कि आप वो वीडियो ज़रूर देखना। एंड then मैंने एक कप भी देखा था, काफ़ी अच्छा कप लगा मुझे ये। एंड गेस what, ये सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ का था, मतलब मेरा दिल ही आ गया उस पर। आप देख ही सकते हो Sarojini में इतनी ज़्यादा भीड़ होती है। इवन दो मैं यहाँ पे वर्किंग डे में गई थी, बट यहाँ फिर भी इतनी ज़्यादा भीड़ थी। मतलब सैटरडे संडे को जाती फिर तो बस। Then उसके बाद एटी एटी रुपीज़ का फिर से स्पेगेटी वगैरह काफ़ी अच्छी थी, क्रॉप टॉप्स थे, वाइट कलर के काफ़ी अच्छे अच्छे टॉप्स थे यहाँ पे। तो आप यहाँ से काफ़ी कुछ बाय कर सकते हो। मुझे ब्लू वाला टॉप भी काफ़ी अच्छा लगा था। Then boys का कलेक्शन आप देख सकते हो, टू हंड्रेड से शर्टें हैं, काफ़ी कलरफुल सी प्रिंटेड सी शर्टें हैं, काफ़ी ट्रेंडिंग चल रही हैं ये आजकल। एंड uh, पर मैंने बाय नहीं करा क्योंकि मैं किसके लिए ही बाय करूँ। Then उसके बाद बॉयज़ का कलेक्शन इतना ज़्यादा था कि मैंने वो एक्सप्लोर ही नहीं किया, बट बताना आप लोग अगर एक्सप्लोर करना है मुझे तो। ये यहाँ पे थोड़ी क्यूट क्यूट सी शर्टें थी, मतलब यूनिसेक्स थी ये, तो आप लोग ये भी देख सकते हो। अगर आपको पसंद है लूज़ फिटेड टी शर्ट्स डालना तो आप चेक कर सकते हो यहाँ भी। बाकी ये शॉप मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। एंड मुझे यहाँ पे कुर्ती और सेट मिला था, जैसे कुर्ती और नीचे प्लाजो, उसका सेट था two hundred rupees only. Wow. And मैंने काफ़ी कुछ सुना है कि ग्रेविटी ग्रेफिटी लेन में काफ़ी अच्छा कलेक्शन होता है, बट I think यहाँ से काफ़ी कुछ हटा दिया गया है, तो अब उतना कलेक्शन नहीं है यहाँ पे। तो मुझे स्टार्टिंग वाली शॉप ही ज़्यादा अच्छी लगती है। ग्रेफिटी लेन में इतना कुछ है नहीं, अगर आपको ट्रेंच कोट चाहिए तो आप यहाँ आ सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे एज सच कुछ नहीं है। That's all, thank you. उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मुझे बताना अगर आपको ऐसी वीडियो और चाहिए। Thank you.